दोस्तों, एडवांस JavaScript की इस सीरीज में आज हम देखने जा रहे हैं toString method. ठीक है, toString method भी हम देखेंगे और कुछ JavaScript के कुछ एडवांस कंसेप्ट है उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे एक HTML file बनाई है और इस फाइल पे मैंने यहाँ पे एक स्क्रिप्ट टैग लगाया है। ठीक है, अभी इसको मैं रन करूंगा तो कुछ इस तरीके से दिखेगा। अभी मैंने कोई कोड लिखा नहीं है तो ये व्हाइट स्क्रीन आ रही है यहाँ पे। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं कि पहले एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं, है ना। तो मैं ऑब्जेक्ट बनाता हूं, तो मैंने लिखा लेट, फिर मैंने लिखा my emp is equal to new, और न्यू में मैंने ऑब्जेक्ट, ये मैंने यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बनाया। ठीक है, फिर मैंने यहाँ पे लिखा कि my emp dot name, मतलब emp की name property, my emp dot name is equal to मैंने यहाँ लिख दिया सचिन। ठीक है, फिर मैंने क्या किया यहाँ पर my emp dot age is equal to मैंने लिख दिया यहाँ पर 35। फिर मैंने क्या किया my emp dot salary is equal to मैंने लिख दिया 60,000। ये मेरा एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे बन गया। ठीक है, अब इस ऑब्जेक्ट को, अब इस ऑब्जेक्ट को मैं क्या करता हूं, इस ऑब्जेक्ट को मैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट करता हूं। ठीक है, तो मैंने क्या किया यहाँ पे document dot write, document dot write और डॉक्यूमेंट डॉट राइट में मैंने यहाँ पे माई EMP को किया राइट। ठीक है, तो क्या होगा, तो जब मैं यहाँ पे ओपन विद लाइव सर्वर करूंगा तो आप देख रहे हैं यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहे हैं। एक ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहा है यहाँ पे छोटा ओ वाला और एक ऑब्जेक्ट प्रिंट हो रहा है यहाँ पे बड़ा ओ वाला। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि जब भी आप आ, ये जो ऑब्जेक्ट है मेरा, ठीक है, ये जो ऑब्जेक्ट है मेरा, ये ये किसका ऑब्जेक्ट है अभी, अभी ये किसका ऑब्जेक्ट है, तो ये ऑब्जेक्ट है अभी, अभी ये ऑब्जेक्ट है ऑब्जेक्ट क्लास का। ठीक है, ऑब्जेक्ट क्लास का ऑब्जेक्ट है। और JavaScript के अंदर, ठीक है, JavaScript के अंदर जब भी हम डॉक्यूमेंट डॉट राइट करते हैं, ठीक है, या कोई चीज अलर्ट करते हैं हम लोग, अलर्ट फंक्शन का यूज करते हैं, या कोई स्ट्रिंग कंकेटिनेट करते हैं ऑब्जेक्ट के साथ, स्ट्रिंग प्लस ऑब्जेक्ट। तो JavaScript क्या करती है, JavaScript toString method को कॉल करती है, toString फंक्शन को कॉल करती है, ठीक है। अब हमारे इस केस में, ठीक है, हमारे इस केस में toString मतलब कहने का यह है कि हमारे इस केस में जो toString कॉल होगा, क्योंकि हमने डॉक्यूमेंट डॉट राइट किया है और न्यू ऑब्जेक्ट किया है, तो हमारे इसमें जो toString method कॉल होगा वो ऑब्जेक्ट क्लास का कॉल होगा, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट क्लास कैसे बनती है, है ना, object class pre defined class है JavaScript की, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्लास कॉल करता हूं तो ऑब्जेक्ट क्लास के जो मेथड होते हैं इसमें toString करके एक मेथड होगा। तो यहाँ पे मैंने जो माई ईएमपी मतलब माई एम्प्लॉय क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाया, एम्प्लॉय क्लास ये रेफरेंस है, ठीक है, ये रेफरेंस है। तो इसमें क्या होगा कि एक बनेगा हमारा ऑब्जेक्ट बनेगा, राइट। ये हमारे पास मेमोरी है, इस मेमोरी के अंदर एक ऑब्जेक्ट बनेगा और वो ऑब्जेक्ट किसको पॉइंट करेगा, toString. तो इसका कुछ डायग्राम कैसे बनेगा वो हम देखते हैं। मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा बड़ा डायग्राम बनाता हूँ। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पे ये है मेरे पास मेमोरी, ठीक है। इस मेमोरी के अंदर, कंप्यूटर की मेमोरी के अंदर एक ऑब्जेक्ट बन रहा है और वो ऑब्जेक्ट बन रहा है कि कौन सा, किस नाम का ऑब्जेक्ट बन रहा है, वो ऑब्जेक्ट बन रहा है मेरा यहाँ पे माई ईएमपी करके ऑब्जेक्ट बन रहा है, ठीक है। अभी माई ईएमपी जो ऑब्जेक्ट है मेरा, है ना, माई ईएमपी, ठीक है, इस ऑब्जेक्ट के अंदर तीन पैरामीटर है, नेम, एज और सैलरी, राइट। तो इस ऑब्जेक्ट के अंदर क्या है, नेम है, है ना, यहाँ पे क्या है, ये नेम है, फिर क्या है यहाँ पे एज है, और फिर क्या है यहाँ पे सैलरी है। तीन चीज है यहाँ पे, नेम, एज और सैलरी, ठीक है। नेम की वैल्यू क्या है, तो नेम की वैल्यू यहाँ पे हो गई सचिन, ये नेम की वैल्यू हो गई, राइट। एज की वैल्यू हो गई यहाँ पे 35, तो ये 35 एज की वैल्यू हो गई, और सैलरी की वैल्यू हो गई यहाँ पे 60,000, तो ये सैलरी हो गई, ठीक है। अब इस पूरे ऑब्जेक्ट को, इस पूरे ऑब्जेक्ट को, ये जो पूरा ऑब्जेक्ट बना है, इस पूरे ऑब्जेक्ट को रिफर कर रहा है, कौन रिफर कर रहा है, इस पूरे ऑब्जेक्ट को रिफर कर रहा है माई ईएमपी, राइट। मतलब माई ईएमपी क्या है, रेफरेंस है किसका, इस ऑब्जेक्ट का। तो ये यहाँ पर मैंने लिख दिया माई ईएमपी, करेक्ट। तो ये कुल मिला के इस तरीके से चल रहा है। ये माई ईएमपी इसको क्या कर रहा है, रिफर कर रहा है इस मेमोरी ऑब्जेक्ट को। अब अगर मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट डॉट राइट करूंगा तो जो रूल हमने देखा था, हमने क्या रूल देखा था यहाँ पे कि जब भी कोई राइट, राइट कॉल होता है तो क्या करता है, टू स्ट्रिंग को कॉल करता है फंक्शन। तो अभी यहाँ पे टू स्ट्रिंग है क्या, टू स्ट्रिंग नहीं बनाया, मतलब हम लोगों ने हमारे तरफ से कोई टू स्ट्रिंग नहीं बनाया है, तो यहाँ पे ये जो ऑब्जेक्ट क्लास है इसका टू स्ट्रिंग कॉल होगा, ठीक है। तो इसका जब कोई टू स्ट्रिंग कॉल होगा तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट में जो toString method का फंक्शन है डिफॉल्ट ऑब्जेक्ट क्लास का, वो कॉल हो जाएगा। तो वो कॉल होके क्या कॉल करता है वो हम देखते हैं। तो इसका आउटपुट क्या आएगा, इसका आउटपुट आया ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट। तो पहला वाला ऑब्जेक्ट मतलब ये ऑब्जेक्ट है और दूसरा वाला ऑब्जेक्ट हमको ये बताता है कि ये ऑब्जेक्ट क्लास है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे ये कॉल हो रहा है, ठीक है। अब मैं एक चीज और करता हूं, इसका मतलब ये है कि अगर मैं यहाँ पे document document dot write document dot write मैं लगा देता हूं, यहाँ पे एक बी आर टैग लगा देता हूं, ठीक है, यहाँ पे मैं बी आर टैग लगा देता हूं और फिर मैं लिखता हूं डॉक्यूमेंट, ठीक है, document dot write, document dot write, और यहाँ पे मैं लिखता हूं डॉक्यूमेंट डॉट राइट में my EMP dot to string. तो एक ही बात हुई दोनों, क्योंकि टू स्ट्रिंग ही तो कॉल कर रहा है सिस्टम, तो दोनों का आउटपुट सेम आया, ठीक है, दोनों का जो आउटपुट है वो सेम आया। अब ये चीज हम दूसरे किसी ऑब्जेक्ट के साथ करके देखते हैं, ठीक है। तो मैं क्या करता हूं कि विंडो ऑब्जेक्ट को प्रिंट करता हूं। तो मैं इस बी आर को कॉपी करता हूं और यहाँ पे बी आर को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूं और यहाँ पे मैं लिख देता हूं document dot write, document dot write, document dot write, और यहाँ पे मैं क्या करता हूं विंडो, विंडो ऑब्जेक्ट होता है, विंडो ऑब्जेक्ट होता है हमारे सिस्टम का, तो विंडो डॉट toString कर देता हूं, यहाँ विंडो डॉट toString कर देता हूं, ठीक है। तो विंडो डॉट toString जब मैं करूंगा तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट है और कौन सी क्लास का ऑब्जेक्ट है, विंडो क्लास का ऑब्जेक्ट। और हमने जो बनाया था वो भी ऑब्जेक्ट था, लेकिन कौन से क्लास का ऑब्जेक्ट था, ऑब्जेक्ट क्लास का ऑब्जेक्ट था, ठीक है। तो यहाँ पे विंडो आ गया।
उसी तरीके से मैं क्या करता हूं, यहाँ पे जो विंडो मैंने क्लास बनाई है ना, जो विंडो क्लास मैंने बनाई, अब JavaScript ने क्या किया, ये जो डिफॉल्ट toString method आ रहा है इसको हम लोग ओवरराइट कर सकते हैं, ठीक है। तो JavaScript ने कुछ प्री डिफाइंड ऑब्जेक्ट हमको दिए हैं, जैसे कि डेट क्लास का एक ऑब्जेक्ट दिया है। तो अगर हम लोग डेट क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं और फिर उसको टू उसका toString कॉल करते हैं तो वो हमको कुछ अलग आउटपुट देगा, क्योंकि ऐसा आउटपुट यूजर को तो समझ में नहीं आएगा। तो JavaScript ने क्या किया कि toString जो मेथड थे उसके ऑब्जेक्ट को ओवरराइट किया। तो इसका भी हम लोग एक एग्जांपल देखते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे बी आर कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे बी आर किया। बी आर करने के बाद ये जो ऑब्जेक्ट था यहाँ पे मैंने करेंट डेट का एक ऑब्जेक्ट बनाया। तो मैंने लिखा लेट, यहां पर मैंने लेट लिखा, यहां पर मैंने लिखा current date is equal to new date. तो ये बन गया डेट क्लास का ऑब्जेक्ट, ठीक है। और फिर मैंने क्या किया, लेट एक ऑब्जेक्ट और बनाया जिसका नाम दिया मैंने माई अरे, माई अरे। और माई अरे को फिर मैंने क्या किया, यहाँ पे एक अरे क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया और न्यू न्यू अरे और या अरे क्लास का जो ऑब्जेक्ट है वो मैंने बनाया one two three four five, ठीक है। अब अगर मैं यहां पे क्या करता हूं, document dot write, document dot write करता हूं, डॉक्यूमेंट डॉट राइट करता हूं और डॉक्यूमेंट डॉट राइट में मैं क्या करता हूं, करेंट डेट को पास कर देता हूं, ठीक है। और फिर क्या करता हूं मैं, डॉक्यूमेंट डॉट राइट करता हूं और इस बी आर को कॉल कर लेता हूं। तो मैं यहाँ से कॉपी करता हूं, यहाँ जाके इसको पेस्ट करता हूं और यहाँ पे मैं ये वाला जो ऑब्जेक्ट था मेरा अरे वाला, इसको कॉल कर लेता हूं। तो मैं यहाँ जाता हूं और यहाँ पे मैं माई अरे को कॉल कर लेता हूं। तो फिर आउटपुट क्या आएगा वो मुझे देखना है, ठीक है। तो डेट का जब मैंने ये देख रहे हो आप, ये JavaScript का जो ऑब्जेक्ट है, JavaScript का जो ऑब्जेक्ट है वो क्या है, ये आउटपुट हमको दे रहा है। ये आउटपुट क्यों दे रहा है हमको, क्योंकि JavaScript ने इसको ओवरराइट कर रखा है, इसलिए ये ऑब्जेक्ट हमको इस तरह का आउटपुट दे रहा है। अरे का आउटपुट भी JavaScript ने ओवरराइट कर रखा है, इसलिए ये आउटपुट दे रहा है। तो अभी हमारी क्लास का जो ऑब्जेक्ट है या हमारी क्लास का जो रिजल्ट है वो ऐसा है, तो हमको भी ओवरराइट करना चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, हमको भी ओवरराइट करना चाहिए, तो मैं इसको ओवरराइट करता हूँ।
ठीक है, क्योंकि ऐसे तो किसी को समझ में नहीं आएगा ना टू स्ट्रिंग, हमको एक पर्टिकुलर फॉर्मेट उसको देना होगा। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, वापस जाता हूँ, मैं यहाँ से सब चीजें हटा देता हूँ, ठीक है, ये सब चीजें हटा देता हूँ। अभी मैं यहाँ पे ये जो फंक्शन है मेरा, यहाँ पे मैं टू स्ट्रिंग को ओवरराइट करता हूँ। तो टू स्ट्रिंग को ओवरराइट कैसे करते हैं हम लोग, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा my emp dot to string is equal to function, क्या लिखना पड़ेगा, फंक्शन, और इस फंक्शन में हमको रिटर्न करवाना पड़ेगा एक स्ट्रिंग। ये JavaScript का ये रूल है कि जब भी आप टू स्ट्रिंग कॉल करोगे तो स्ट्रिंग को रिटर्न करवाना पड़ेगा, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या लगाता हूं मैं, बैकट्रिक लगाता हूं क्योंकि मैं तीनों वैल्यू को एक साथ रिटर्न करना चाहता हूं। फिर डॉलर लगाता हूं और डॉलर के बाद में यहाँ पे मैं कॉल करता हूँ माई एमपी डॉट नेम, ठीक है। फिर कॉमा लगाता हूं, डॉलर लगाता हूं और यहाँ पे मैं कॉल करता हूं माई एमपी डॉट एज, फिर कॉमा लगाता हूं, फिर यहाँ पे कॉल करता हूं डॉलर, फिर डॉलर के बाद यहाँ पे माई एमपी डॉट सैलरी, ठीक है। और यहाँ पे बैकट्रिक बंद और यहाँ पे मैं बैकट्रिक बंद और यहाँ पे सेमीकोलन, ठीक है। तो अब ये जो माई एमपी क्लास है ना, ये ये रिजल्ट रिटर्न करेगा, ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट रिटर्न नहीं करेगा। तो हम लोग देखते हैं, तो देखो इसने हमको ये फॉर्मेट में ये रिजल्ट रिटर्न कर दिया, ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट इसने रिटर्न नहीं किया। तो इस तरीके से हम लोग टू स्ट्रिंग को ओवरराइट कर सकते हैं। और जैसा कि जो JavaScript का डेट ऑब्जेक्ट है उसमें ये काम किया हुआ है, तो हम भी जब ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो इस तरीके से हम लोग टू स्ट्रिंग को ओवरराइट कर सकते हैं। अब हम लोग डॉक्यूमेंट राइट लगाएं, चाहे हम लोग अलर्ट लगाएं, चाहे हम लोग डॉक्यूमेंट राइट का यूज करें, चाहे हम लोग अलर्ट का यूज करें, या फिर हम लोग स्ट्रिंग कंकेटिनेट करें, तीनों में हमको टू स्ट्रिंग वाला जो आउटपुट है वो मिल जाएगा। तो ये था JavaScript का ऑब्जेक्ट टू स्ट्रिंग के साथ किस तरीके से काम करता है।